फाइनली ESE की जो नोटिफिकेशन है वो आ चुकी है और ये नोटिफिकेशन एटीन ऑफ सितंबर को आई है और जो इसका लास्ट डेट है यानी कि 8 अक्टूबर 2024, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है और आपका Certificate इस डेट से पहले बन जाना चाहिए। तो बात करेंगे इस वीडियो में जो है वो OBC Certificate के गाइडलाइंस के बारे में। So watch this video till end ताकि आपकी जो भी डाउट्स हों वो सारी क्लियर हो जाए। तो देखो ये जो नोटिफिकेशन है इसमें अगर आप नीचे में जाओगे तो एक बात और पहले की एज रिलैक्सेशन की, तो ओबीसी के स्टूडेंट्स को एज रिलैक्सेशन मिलता है। कितना मिलता है? तो यहाँ पे आप देखोगे कि maximum of three years in the case of students belonging to the OBC. तो अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो आपको जो है वो तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है। मीन्स जितने भी एज का यूआर कैटेगरी का स्टूडेंट फिलअप कर सकता है फॉर्म, अगर आपकी उससे तीन साल पहले की डेट ऑफ बर्थ है तो भी आप फिलअप कर सकते हो। अब आगे बात आते हैं कि जो ओबीसी के लिए गाइडलाइंस है उस पर, तो उससे पहले भी एक ये जो नोट फाइव है इसको देख लो। तो ये नोट फाइव बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें क्या लिखा हुआ है कि आप अपना कैटेगरी चेंज नहीं करा सकते। मीन्स अगर आपने जो अपना कैटेगरी लेट सपोज कि EWS फिलअप कर दिया है और फिर आप सोच रहे हो कि मुझे ओबीसी में कर दिया जाए या फिर ओबीसी में आपने फिलअप कर दिया, आप सोच रहे हो कि एससी एसटी में हो जाए, तो ये सब नहीं होगा, ये सब एकदम नहीं होगा। तो आप जो है वो एकदम सोच समझ के फिलअप करें। अगर आपको श्योर नहीं है कि आपका कौन सा कैटेगरी है तो आप जो है वो यूआर से फिलअप करें, वरना आपको बाद में प्रॉब्लम होगी। और ये भी है कि आप सोचोगे कि ओबीसी से मैं यूआर में कन्वर्ट करा लूँ, तो ये थोड़ा सा पॉसिबल है, लेकिन इसमें भी जो है वो गाइडलाइंस है, तो वो आपको बाद में प्रॉब्लम भी हो सकती है। और अगर आपके पास रेलिवेंट documents है, आपके पास रेलिवेंट सबूत है कि मुझे गलती से फिल हो गई थी या फिर मैं बिलोंग करता हूँ यूआर से, तो फिर शायद हो जाए, लेकिन ये ऊपर के अबव केसेस में ऐसा नहीं होगा। तो चेंज ऑफ कैटेगरी का जो गाइडलाइंस है वो मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं कि ओबीसी का क्या गाइडलाइंस है। तो देखो इसमें जो है
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, आचार्य प्रशांत।
वो ये वाला जो क्लॉज है, ओके, यहाँ पे क्लॉज नंबर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन पेज नंबर सिक्स पे आप आओगे तो यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है, ये ई, सॉरी, ये तो EWS वालों के लिए और इसके नीचे जो है वो ओबीसी वालों के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसमें इसको यहाँ पे आप देखो कि ओबीसी candidates वाला ये जो है तो इसमें क्लियरली मेंशन है कि आपका जो Certificate है वो एक चार दो हज़ार चौबीस के बाद का बना होना चाहिए और वो आठ दस दो हज़ार चौबीस के पहले होना चाहिए, यानी कि आपका Certificate इन दोनों डेट्स के बीच में बना होना चाहिए। और एक और आठ दोनों ये जो इंक्लूसिव है, मतलब कि आपका Certificate एक को बना रहेगा तब भी वैलिड है और आठ को बना रहेगा तब भी वैलिड है। तो अब इसमें जो है वो आप समझो कि आपका Certificate अगर इससे पहले का है, ओके, तो वो भी नहीं चलेगा, और अगर इसके बाद का है तो वो भी नहीं चलेगा। तो आप जो है वो कोशिश करो कि आपका Certificate अगर इस बीच में है तो ही आप O B C N C L category से बिलोंग करते हो। O B C N C L certificate, okay, सिर्फ ओ बी सी Certificate नहीं, O B C N C L, यहाँ पे ओ बी सी क्लियरली लिखा हुआ है कि O B C N C L non creamy layer. Non creamy layer का मतलब क्या होता है कि आपकी जो फैमिली इनकम है वो less than eight lakh per annum है, तो अभी आपको जो है वो O B C N C L certificate का कैटेगरी का मीन्स आपको बेनिफिट मिल पाता है। तो इस बात का आप ध्यान रखना, वरना बाद में आपको जो है प्रॉब्लम होगी। तो इसका जो फॉर्मेट होता है वो एक पेज का फॉर्मेट होता है और स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। अगर आप एग्ज़ाम्स दे रहे होगे तो आपको पता है कि कैसे ओबीसी बनता है, तो बस वैसे ही बन, आपको OBC Certificate बनवा लेना है और रिसेंट का बना होना चाहिए, ऐसा नहीं कि तीन साल चार साल पुराना आप Certificate दोगे या इवन 2023 का दोगे वो भी एक्सेप्टेबल नहीं है। ये 2024 का होना चाहिए, अप्रैल के बाद में, अप्रैल में बना हुआ या फिर उसके बाद। तो अगर आपको नहीं पता है कि Certificate कैसे बनता है तो उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी है, आप जो है वो उस वीडियो को देख सकते हो। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख पाओगे। और ये देखो एक सैंपल जो है वो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया है, तो आप चाहे तो इसको रेफ़र कर सकते हो। जैसे ये एक कैंडिडेट का है जो कि यूपी का है, ये 2022 का बना हुआ है, लेकिन कुछ ऐसा Certificate आपका रहेगा तो वो भी चलेगा। ओके, सो एक पेज का फॉर्मेट रहता है मेनली, आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल में वीडियो बना दिया है, अगर आपको डाउट हो तो आप जो है वो उस वीडियो को देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दिया हूँ। ओके, सो इन समरी अगर बात करें तो आपका जो Certificate है वो एक अप्रैल 2024 के बाद बना होना चाहिए, आठ दस दो हज़ार चौबीस से पहले बना होना चाहिए, और वैलिड ईयर जो है वो आपका 2024-25 रहता है, और फाइनेंशियल ईयर जिस बेसिस पे बनता है आपका 2023-2024 के पे बनेगा। ओके, सो इस बात का जो है वो आप ध्यान रखना, और बाद में जो है वो आपको कोई भी इशू ना हो तो इसके लिए आपके पास एक Certificate होना ही चाहिए। अगर नहीं है तो आप जो है वो you are category से फिलअप करना, आप जो है वो EWS, आप जो है वो ओबीसी कैटेगरी से फिलअप मत करना, वरना बाद में आप ही को प्रॉब्लम होगी। ओके, सो आई होप कि जो भी यहाँ पे नॉलेज रिक्वायर्ड है ओबीसी के लिए मैंने आपको दे दी है। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप डेफिनेटली जो है वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। और देखो यहाँ पे जो है वो तीन साल लिखा गया हुआ है। ओके, जैसे 2022 23 23 बाईस तेईस, तेईस चौबीस और बीस इक्कीस। इसका मतलब क्या है, तो इसको एक बार ध्यान से पढ़ोगे तो क्या लिखा है कि OBC candidate applying for ESE must produce OBC NCL certificate based on income for the financial year. मतलब कि इस तीनों साल का जो फाइनेंशियल ईयर है उस बेसिस में से किसी भी साल का आप जो है वो Certificate प्रोड्यूस कर सकते हो। लेकिन अभी जो आप जो Certificate बनवाओगे ना, ये जो एक चार चौबीस वाला है, ये यूजुअली पिछले साल के सर्टिफिकेट, पिछले साल के इनकम पे बनता है, यानी कि ये दो हज़ार तेईस चौबीस के, दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस के इनकम के बेसिस पे बनेगा। मीन्स आपकी फैमिली इनकम अगर जो 2023-24 में रहेगी, लेट सपोज कि आपकी फैमिली इनकम 5.6 लाख है, तो फिर आपको जो है वो Certificate बन जाएगा। तो बस यही है इसका, और भी ज़्यादा कुछ इसमें हाई फाई नहीं है, तो इसलिए ज़्यादा दिमाग मत लगाओ आप। और Certificate है बनवा लो, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो जितना जल्दी हो सके बनवा लो। और अगर नहीं, अगर आप नहीं बनवा पाओगे, लगता है कि मैं last date of form filling से पहले तक नहीं बनवा पाऊँगा, तो आप ओबीसी से प्लीज़ फॉर्म फिलअप मत करना। अगर आपका सब कुछ क्लियर भी हो जाए लेकिन बाद में Certificate नहीं होगा तो फिर आपकी जो है वो जॉब हाथ से चली जाएगी। So don't take risk and hopefully if you are having any query you, you can comment in the comment box. Thanks for watching.